Hello students, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में वर्णमाला और वर्ण की संख्या को जानेंगे। वर्णमाला में यदि उच्चारण के आधार पर देखा जाए, इसमें कुल 45 वर्ण यानी 45, जिसमें शामिल 10 स्वर, 10 स्वर और 35 व्यंजन यानी 35 व्यंजन होते हैं। लेखन के आधार पर इनकी संख्या बदल जाती है, जो इस तरह है। वर्ण बावन यानी 52, स्वर 13, 13, व्यंजन 35, 35, संयुक्त व्यंजन 4, 4। स्वर का मतलब क्या होता है? वह वर्ण यानी वह अल्फ़ाबेट जो बिना किसी अन्य वर्ण के इस्तेमाल किए बिना बोले जाते हैं, उन्हें स्वर कहते हैं। स्वर की संख्या। स्वर संख्या में तेरह यानी थर्टीन होते हैं, जिसमें दस स्वर होते हैं यानी टेन स्वर होते हैं, एक अर्ध स्वर और दो अनुस्वर होते हैं। वर्णमाला के स्वर। स्वर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, आई, ओ, औ। अर्ध स्वर री, अनुस्वर अन, आहा। स्वर कितने प्रकार के होते हैं? स्वर दो प्रकार के होते हैं। ह्रस्व स्वर जैसे आ, ई, उ। दीर्घ स्वर जैसे आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ। व्यंजन किसे कहते हैं? वह वर्ण जिसको स्वर की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं। वर्णमाला में पैंतीस व्यंजन होते हैं। क, ख, ग, घ, ञ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। व्यंजन के प्रकार। स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थव्य व्यंजन, ऊष्मा वाले व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। पहला स्पर्श व्यंजन का से लेकर मा तक होते हैं। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग।
दूसरा अंतःस्थव्य व्यंजन या, र, ल, व। तीसरा ऊष्मा वाले व्यंजन। जिन व्यंजन को बोलते समय मुंह से गर्म हवा निकलती है उसे ऊष्मा वाले व्यंजन कहते हैं, जैसे श, श, स, ह। चौथा संयुक्त व्यंजन। वह व्यंजन जो दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनते हैं, जैसे क्ष, त्र, ज्ञ, स्र। आशा करती हूँ आपने इस वीडियो में वर्ण और वर्ण की संख्या को सीख लिया होगा। और भी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।